नवश्कार आप सभी को आपके ही अपने यूटूब चैनल पे श्वागत हैं आशा और उम्मीद करता हूँ कि आप सब एकदम स्वस्त होंगे मस्त होंगे और आप अपने तियारी में व्यस्त होंगे तो जो जो बच्चे इस बार 12th के board exam देने वाले हैं और जिनका political science है subject तो उन बच्चों के लिए फिर से एक बार top VVI ऐसे 10 question VVI के रूप में लेकर के आए हैं कि जो कि बार बार political exam में पूछे जाते हैं ऐसे स्रीज का यह आपका पांचमा स्रीज है political science का चुकि इस channel पे free आपको history हो, geography हो, political हो, economics हो और home science हो साथ साथ हिंदी का भी स्रीज आपको इस channel पे डाले जाते हैं तो अगर एकदम नए बच्चे होंगे तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और पीछे के जितने भी वीडियो है पड़े उन सभी स्रीज को देखें और अगले दिन से आप एकदम मेरे साथ अपडेट र देजे चली पहला कोस्टन आपके सामने इस स्रीज का लग गया यह आपका पांचमा स्रीज है पहले चोठे स्रीज में 40 कोस्टन तक करा दियें अगर इस स्रीज को आप कम्प्लीट देखते हैं तो 50 कोस्टन आपके विवियाई के लिए रेडी है और आपका confidence level high रहेगा चल तो आप copy पे लिख लेंगे एक तरफ आप अपना answer इधर में अपना answer लिख लिजे और इधर में A, B, 10 ऐसे कर लिजेगा 1, 2 कर करके और कोन A, B होगा यह आप एक तरफ मेरा एक तरफ अपना और last में आप a score बताया कि हाँ इतने मेरा इतना सही है तो सही जवाब के अगर हम बात कर लेंगे तो यह सही जवाब हो जाएगा 1945 यह याद रखेंगे 1945 क्यों बोल रहे हैं चुकि यही वो दौर था कि 1945 में आप सब जानते हैं कि second world war यानि दुत्य विश्विद का क्या हो गया अंद और दुत्य विश्विद से पहले मालो यह पस्मी गुट में माल लेते ह अमेरिका यह पुर्वी तरफ ले ले यूएसस आर तो यह यूएसस आर वाले जो थे न यह पहले साथ देते थे अमेरिका का प्रथम विश्विद में भी और दुत्य विश्विद में भी लेकिन दुत्य विश्विद के बाद चेप्टर के अंदर पढ़ाया गया है कि कैस ऐसे इंटी हो गिया 1945 के बाद कि दुनिया में लगे कि अब यही दुनों में भीशन आक्रमन हो जाएगा थर्ड वल्ड बार आ जाएगी तो एक दुसरे पे ऐसा लग रहा था कि कब सोविय संग के तरफ अटेक हो जाएगा अमेरिका पे और यह लग रहा था कि कब अमेरिका कर देगा सोविय संग पे तो ऐसे स्थिती 1945 से बनी रही और लगभग 1990 कानमे तक यह बनी रही तो 45 साल का बीच में जो दौर है इसी को विद्वान सीत यूद की संग्या देते हैं चुकि यह फाइनली यूद हुआ नहीं ठंडे ठंडे रा गिया इसको कोल्ड वार बोलते ह तो यह आपका सही जवाब होगा ए उप्सन 1945 के बाद से वर्ल्ड में अंताराष्टिय राजनिती में सीत यूद क्या हो गया प्रारम हो गया तो फस्ट का ए उप्सन बिलकुल सही है अब बढ़ते हैं आज के स्रीज का सेकंड प्रस्ट बहुत ही बढ़िया और प्याराशा प्रश्ण है इनके बारे में आप जानते होंगे सीख हशीना जुल्फो वाली चले यह आदमी है जिनका नाम है शेख मुझीबूर रहमान किस देश के प्रदान मंतरी थे क्या पागेस्तान के प्रदान मंतरी हैं सीख मुझीबूर रहमान या बांगला देश के या अफगा अब इधर ध्यान से सुनेंगे अगर बात कर लेंगे 1947 से पहले कि तो 1947 से पहले बांगला देश और पाकिस्तान आप सब जानते हैं कि दोनों किसका हिस्सा हुआ करता था तो दोनों अपना इंडिया का हिस्सा हुआ करता था ठीक है चली यह ध्यान सुनेंगे अब यह वाला ज यह जो हिस्सा देख रहे हैं आप यह हिस्सा पहले हमारा बंगाल का भाग था और यह हमारा इधर पस्मी बंगाल हो गया है तो यह बंगाल था जिसमें बाद में बिहार बेगर अलग हो गया था उड़ी सा तो बंगाल ऐसे 1947 में बटा कि यह बंगाल का यह जो हिस्सा देख र वाले जो भाग हैं इनको ये मिल गया तो एक ये वाला भाग और ये वाला भाग तो दोनों भारत के ऐसे अलग हो गए और यहां पर कैसे चेप्टर में पढ़ने हैं कि कैसे यहां से सेक मोजीबूर, रहमान, पार्टी बेगरब बनाते हैं, चुनाव जित के जाते हैं, यहां बांगला देश को पाकिस्तान के चंगूल से सोतंतर कराती है, 1971 की बात हैं, यह ध्यान सुनेंगे, तो 1971 में जब बांगला देश सोतंतर देश बन गया विश्व में, तो इसके पहले जो प्रधान मंत्री थे, वही पहले प्रधान मंत्री बने, सेख मोजीबूर, रहमान, औ अब बढ़ते हैं, हम लोग अगले प्रशने की ओर, अगर स्रीज से आपको लाब मिर रहा होगा, तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, और हो सके तो आप अपने दोस्तों के पास में, सेर भी कर दीजिए, जल्दे से फड़फट वीडियो रोक के, चली, अब तीसरा प्रशन हैं आपके सामने कि भारतिये योशना कफ शमाप्त कर दिया गया, जो बचे पहले से स्रीज देख रहे हैं, उनको मालूम होगा, चुकि ये एक रिपीट कोसर लिए हैं, ताकि आपसे बनता है कि नहीं, पिछले स्रीज में इसका डिसकस किये थे, क्या 1947 में, या 1977 में, या फ यानि D-Option साहिए, रिजन पूछो हमसे, तो आप जानते हो कि पहले पंचवर्षी योजना चलता था, और पंचवर्षी योजना के 2014 में खतम हो गया, और फिर एक जनबरी 2015 से अगर बात कर लेंगे, तो नारेंदर मोदी का शासन काला आ गया था भाई, और वो प्रदान मं पंचवर्षी योजना के जगा पे कौन आयोग हो गया, नीती आयोग, तो थ्री का D-Option एकदम राइट है, फटाफट से अब जनकारी आपको देना है, कि फोर प्रश्न के उपर में, किस देश में, निम्न में से, किस देश में सवतंतरता के बाद सफलता पुर्ण लोगतं इन सभी देशों को आप ध्यान से देखेंगे, जहां पे सफलता पुर्ण जो है, वो आपका लोगतंतर डेमोकरिशी चल रहा है, क्या पाकिस्तान है, पांगलादेश है, श्रीलंका है, ये इन में से कोई ने, तो आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान और बांगलादेश का कि इस तरह से आजादी के बाद भी कैसे संघर्ट चलते रहा, कभी सेना का सासन, कभी कुछ का पागिस्तान बगरत देखे, तो कहीं लोगतंतर अगर है, तो भारत में भी है, लेकिन भारत का उफसन नहीं है, तो सही जो जबाब हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा, सिरिलंक ठीक है, तो फोर का यहाँ पे सी ओफसन एकदम राइट है, फोर का सी ओफसन क्या है सर, राइट है, अब वरते फाइब नमबर प्रस्न मात्रा और पांच प्रस्न बच जाएँगे, जल्दी जल्दी देखेंगे, सिरिश्य कहीं जाएगा नहीं, एकदम मन मार के आपको दे लध पुरुश की संगया किसी दी गई है? यानि किसे दी गई है? यह बड़ी मिस्टेक है, आप देख लेजेगा, लध पुरुश की संगया किसे दी गई है? मात्मा गांधी को, जिवारला नेरू को, सरधार पटेल को, यह इनमें से कोई नहीं, सही जवाब बताएगे कि लौपुरुश्ट कुन्हें करते हैं आइरण मैन ठो तो ऊस्ते vinden सवाहिआ हो जाएंगे आपके सरदार पटेल को यह याद रखेंगे सरदार पटेल को गुजरात में इनके परतिमा बेगरा है गुजरात से विलॉम करते हैं सरदार पटेल जो है इनको लोह पुरुष के संग्या दे गए है बाके आजादी के टाइम परते हैं कि इन्होंने एकी करण का जिम्मा संभाला ठीक है चली फाइब के सी ओप्सन सही है अभी सिक्स प्रशन है फटापर से बताएंगे कि विश्व स्रम संगठन की मुख्याले कहा है विश्व स्रम संगठन का मुख्याले कहा है यानि वर्ल्ड इंटरनेशनल लिवर और्गनाजेशन समझ सकते हैं International Liver Organization ठीक है चलिए वर्ल्ड लिवर और्गिनाइजेशन जिसको करते हैं डबलू यह आपका स्रम है तो डबलू यह बिश्व क्या है लेकिन इसको बोलते हैं एक मिनट चलिए इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं लंदन है या फिर जिनेवा तो सही जवाब हो जाएगा आपका जिनेवा में जिनेवा कौन से देश में पढ़ता है ये भी आपको कमेंट में बताना है काई की पिछले वीडियों बता हैं आपको तो आपको बताना है कि जिनेवा कौन से देश में नहीं आता है तो गूगल प कि जिनेवा कौन से देश में पढ़ते हैं आप साथ में प्रस्थन है कि मानवा धिकारों की सार्व भौमिक घोषना कब की गई कब की गई मानवा धिकार के सार्व भौमिक घोषना option 1 है 1945, दूसरा है 1946, तिसरा है 1947, चोठा है 1948 सही जवाब आपको बताने है कि कौन से अप्सन सही हो जाएगे मानव धीकारों को घोशना की बात करें तो ये भी आपको पढ़ाया गया होगा 1948 में याद रखेंगे 10 दिसंबर 1948 मानव धीकारों की घोशना की गई इसमें काफी सारी अधिकारों की बात की गई है कुछ अधिकार प्रमुक है जो आपको याद रखने योगे है बोर्ड परिक्षा में कोशन के रूप में पूछे जा सकते हैं चले एट प्रस्ट एट नम्मर प्रस्ट है कि गुट निर्पेक्षता हेतु प्रथम अंतरास्टी सम्मिलन कब हुआ गुट निर्पेक्षता आप जानते होंगे कि एक बना था आपका नाटो और एक बना था आपका वारसा पैक तो वारसा पैक किसका है सोबिय संका नाटो अमेरिका बनाया था तो ये दोनों गुटों में से जो लोग अलग अपना गुट के स्थापना के नए सोतंत्र अजाद देश थे उनको कहते एन ए एम गुट नेर्पेक्ष आंदोलन तो गुट नेर्पेक्ष आंदोलन के लिए अंतराष्ठी सम्मिलन कब हुआ 1947 में हुआ, 1950 में हुआ या फिर 1961 में या फिर 1963 में तो सही जवाब हो जाएगा आपका 1961 में अंतराष्ठी सम्मिलन ये 61 में हुआ 61 में गुट नेर्पेक्ष आंदोलन की सुरुबात हो जाती ठीक है चलिए अगले प्रस्न को बढ़े अगले प्रस्न देखे कियुबा मिसाइल संकट के समय, अमेर्की राष्ट पती कौन थे, क्या बेन जॉन्सन थे या फिर जॉन F. गैनेडी थे या ट्रमैन थे या जीवी कारटर फटाफट से जनकारी देंगे पटाफट से पताएंगे कौन सा ओप्षन सही हो जाएगा मान लो यह अमेरिका है स्टेक हो गिया जवाब दीजी आप फटाफट से तब तक हम आपको बताएं मान लेते हैं कि यह बीच में प्रसान महासागर थे यहां पर क्यूबा एक देश है और इधर से सोबियस संग क्या किया कि यह समाजबादी था क्यूबा तो क्यूबा यहां मिसाइल रखने लगा कि मिसाइल संकट ह 62 में उतनी विस्तिरी जनकारियां नहीं दे सकते हैं छोटे-छोटे वीडियो में तो इस समय क्या थे कि तीनों जगह के राश्टपती बहुत इंपर्टेंट है अमेरिकी राश्टपती के बाद कर लेंगे तो अमेरिका के राश्टपती है जॉन एफ कनेड़ी और याद र अब टेन आज के लास्ट प्रस्ट पर देखे करते हैं कि प्रथम खाड़ी यूद के शमय इराक की राश्टपती कौन थे सद्दाम हुशन है जलाल तालाबानी है अहमद हशन अलवकर है या फिर अब्दुल रह्मान आरीफ है आरीफ कहो या आसीफ कहो चली तो सही सौ जंगों की एक जंग इस बार तो साबित हो करके रहेगी तो यहाँ पर टेन का एक अप्शन सही है इस तरह से दस प्रस्ट आपको पॉलिटिकल के कराएं स्रीज अच्छा लगाओगा तो लाइक भी कर दीजिएगा और जो आपके मित्रे साथ ही हैं जो आर्ट्स लिए ह उन पर इस चैनल को सेर कर दीजिए कोई वीडियो सेर कर दीजिए ताकि वो भी स्रीज का अबजेक्टिव लाब देख सके जो भी संपूर्ण सलेबस को पढ़ करके रख दिये हैं यह पढ़ रहे हैं पीछे से हर कोई आदमी भूल जाता है तो उसके लिए स्रीज में भी आ हम मिलते हैं आपसे कुछ नए स्रीज के साथ तब तक के लिए धन्यवाद जहिंद अल्ला हाफिस राधे राधे आपका दिन सुब्व